दोस्तों नमस्कार मैं चाहूंगा कि आप लोग इस वीडियो को देखें उससे पहले इन सिद लोगों के लिए इस वीडियो को सेर कर दीचें आप इस वीडियो को देखेंगे उसके बाद दातों तले अंगूली दबा देंगे क्योंकि ये आपको अभी ववाईल की स्क्रीन पर सिद लोग जो नजर आ रहे हैं ये सिद लोग आप देखिए किस तरीके से जलते हुए अंगारे अपने मूं में ले रहे हैं जलते हुए अंगारे अपने मूं में लेकर के ये लोग नर्त्य कर रहे हैं आप इनकी तप देखिए साधना देखिए तपस्या देखिए कि क यह पर नर्त्य करेंगे वह तस्वीरे दिखाऊंगा लेकिन यह देखिए यह देखिए मूह में जलता हुआ अंगारा है और यह लोग नर्त्य कर रहे हैं जड़ा आप सोचिये कि इनकी साधना तब तपस्या किस तरीके की होगी किस इस तर तक की होगी कैसी इनकी तापना चलते हुए अंगारे मूह में लेकर नर्त्य कर रहे हैं आप देखिए एक तरफ अंगारे जल रहे हैं दूसरी तरफ यह सिद लोग अपने मूह में अंगारों को हाथां में लेकर जलते हुए अंगारों को हाथां में ले रहे हैं फिर अपने मूह में भी डाल रहे हैं और अगनी निर्ट्य करते विए आपको नजर आ रहे हैं जैपूर में एक बहुत बड़ा करिक्रम चल रहा है सिद्ध समुदाय का और तमाम जो सिद्ध समुदाय की लोग हैं आप देखिए गरा इन तस्वीरों को निहारिए और अपने आपने मैं चाहँगा कि यह देखिए छोटे से सिद्ध है और पूँ से अंगारे फैक रहे हैं आप देखिए किस तरीके से जो है वह आपको अंगारे मूं में लेकर कि यह सिद्ध समुदाय के लोग नर्तिय करते पर देखिए क्या नाम है आपका अंसनाथ सिद्ध आप कहा से हो सिद्ध जी चूरु जिल्ला तस्थिल विदा से मूं में कैसे लिखे भी कर सकते हैं यह दो बगवान की गरपा जसनाजी की तो जलता वलता नहीं है पता ही नहीं चलता है किने सालों जगरे हैं तब 15 साल हो गया और दो कि अधियर करते हैं तब को जलते नहीं है कि अब अगरे निंग मा बैठेगे अफ़ इसका इंधर मा था हुआ तो कितने साल कितने साल प्रशक्व अमने सब लोग करते हैं किस तरीके से यहां जो सिद संप्रदाय के लोग हैं विना पैरों के इस अंगारों पर आपको थोड़ी दिर बाद नजर आएंगे अपने बहुत बड़ी साधना है तो आप लोग तब करते हैं साधना करते क्या होता है अच्छा किते साल से आप लोग कर रहे हैं तो आप देखिए कि तमाम जो लोग है वहां पर है और मेरे सायों के और इस तरह से भी मैं आपको तस्वीरे देखा हूंगा कि